उत्राखंड में Global Investors Summit 2013 का आगाज हो गया है Investors Summit में शामिल हुए प्रदान मंत्री नरीन मूदी और देशभर की उद्ध्यूग पत्यों का मुख्य मंत्री पुश्कर सिंग धामी ने स्वागत किया कारिक्रम में उत्राखंड के राज़िपाल लेटनेंट जर्रल गुरमीत सिंग भी मौज़ूद रहे वाई उत्राखंड इन्वेस्टर समिट में पहुँचे प्यम मूदी ने House of Himalayas Book का विमोचन किया कारिक्रम में सियम धामी ने कहा समाज के अंतिम छोड तक पहुँचने के लिए राजसरकार के इन्वेस्टमेंट समिट का एज़न किया गया है सियम धामी ने कहा कि पियम मूदी के वाईबरेंट गुजरास से प्रेना लेकर डेस्टिनेशन दैरादून इन्वेस्टमेंट समिट का एज़न किया जा रहा है उत्राखंड के मुखे मंत्री पुशकर सिंग धामी ने कहा कि पियम मूदी ने समिट की शोभा बढ़ाई है उन्होंने कहा कि उत्राखंड निवेश के लिए सबसे बहतर प्रदेश है पुद्योग पतियों को उत्राखंड में निवेश करने के लिए शुब कामनाई दी कारिक्रम में उत्राखंड के राजिपाल लेफटिनेंट जनरल गुरमीर सिंग मौजूद रहे वहीं बाबा राम देव ने भी कारिक्रम में शिरकत की समिट में पहुँचे प्रधन मंत्रे नरेंडर मोटी ने हाउस ओफ हिमाल्यास के भी लौंचिंग की राज्य के सभी उत्पादों को अब एक नाम से पहचाना जाएगा अभी तक हिमादरी, हिलांस, ग्रामिश्री जैसे तमाम उत्पाद अलग-अलग नाम से बाजार में जाते हैं लेकिन अब सभी हाउस ओफ हिमाल्यास के नाम से पहचाने जाएगे सबसे खास बात ये रही कि समिट में मौजूद प्रणव अडानी ने भी उत्राखंड निवेश के लिए अपना पिटारा खोला अडानी अंटरपाइट्स के निदेशक प्रणव अडानी ने कहा कि हम उत्राखंड में नैच्रल गैस उपलब्ध करवा रहे हैं यहां 200 स्टेट की बसें CNG से चलाएंगे 1700 करोड अंबुजा सीमेंट के विस्तार में खर्च करेंगे वही 300 करोड रुड की प्लांट और रिशिकीश दहरदून के बीच 1400 करोड ग्राइंटिंग यूनिट पर निवेश करेंगे इसके लावा आपको बता दें कि समिट से पहले धामी सरकार ने बड़ी उपलब्धी हासिल की जहां धामी सरकार ने 3 लाख करोड से अधिक के निवेश का M.O.U. साइन किया जो की निर्मान शेत्र टूरिस्म इंफ्रास्ट्रक्चर से जड़े सोला प्रोजेक्ट शामिल है वहीं उत्राखंड इंवेस्टर समिट में P.M. Moody ने House of Himalians बुक का विमोचन किया जिसके लिए P.M. Moody ने उत्राखंड सरकार को House of Himalias के लिए बधाई दी उन्होंने कहा कि वोकल फॉर लोकल और लोकल फॉर ग्लोबल के जरिये उत्राखंड के उत्पादों को विदेशी बाजारों में पहचान मिलेगी वहीं House of Himalias ब्रांड से दो करोड महिलाएं लखपती दीडी बन सकती है पिया मूडी ने कहा कि भारत में सप्लाई चेंड विक्सित करना है ताकि दूर से देशों पर निर्भन ना रहें देहरादून से ब्यूरो चीफ अवनीश गुपता की रिपोर्ट साथ्यों में आज उत्राखंड सरकार को हाउस ऑफ हिमालय ब्रांड लॉंच करने के लिए बहुत-बहुत बधाई देता है यह उत्राखंड के लोकल उत्पादों को विदेशी बाजारों में स्थापित करने के लिए बहुत अभीनव प्रयास हैं यह हमारी वोकल फ़र लोकल और लोकल फ़र ग्लोबल की अवधारना को और मजबुत करता है इससे उत्राखंड के स्थानिय उत्पादों को विदेशी बाजारों में पहचान मिलेगी नया स्थान मिलेगा बारत के तो हर जीले हर ब्लॉक में ऐसे प्रोड़क्ट है जो लोकल है लेकिन उन में ग्लोबल बनने की संभावना है आरणी प्रदान मंत्री जी जहां स्वामी विवान की भाती भारती संस्कृति की पताका को पूरे बिश्व में लहराने का काम उनके माद्यम से हो रहा है सरदार बल्लभाई पटेल की भाती राष्ट को सुदर्ड यूम संगठीत मना रहा है बाबा साब अंबेटर की भाती सोशितों और बंचितों को उनकी चिंता कर रहे हैं और हमारे पंडित दीन दयाल उपाद्याई जी की तरह उनके आदर्सों पर चलते हुए अंतोदय के सपन को साकार करते हुए समाज के अंतिम छोर में खड़े हुए व्यक्ति तक हर सुविदा पहुंचाने का काम कर रहे हैं यह हमारा स्वभाग्या है कि हम आदनी प्रधान मंत्री जी के नेतोत्म में उस महान यात्रा के सहयात्री हैं जिस यात्रा का गंतव्य भारत को परम बैभावसाली रास्त के रूप में खड़ा करना है आज़नी प्रधान मंत्री जी जिस कठिन परिश्रम दोरा भारत को पुना विश्व गुरू बनाने के लिए प्रत्नसील हैं यहां नकेवल मेरे जैसे सामान निव्यक्ति को बलकि भारत के 140 करोड भारतियों के मन में और अधिक परिश्रम करने के लिए आसा और विश्वास का बीज भी रूपित करने का काम आपका परिश्रम आपका आपका संकल्प करता है